मैं अभिषेक Vaishali Online Process में आपका स्वागत करता हूं। udise plus में Teacher Profile Update कैसे करते हैं और उसे नए टीचर का या फिर विद्यालय में आपका udise plus पर कोई भी टीचर का ऐड नहीं है तो फिर उसे कैसे ऐड करते हैं, इसके बारे में फुल वीडियो बात करते हैं दोस्तों। जो पढ़ाते हैं यानी टीचिंग स्टाफ है या फिर non teaching staff. Non teaching staff में दोस्तों आपके आ जाएंगे रात्रि प्रहरी, रसोईया या बहुत सारे हो जाएंगे, उसका फुल वीडियो हम बात करने जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर हम पहले बता रहे हैं टीचर यानी टीचर का ऐड करने का, ठीक है। सिंपली आपका udise code का जो पासवर्ड होगा यूजर आईडी वो हम लॉगिन कर लेंगे और देख सकते हैं हमारा होम पेज दोस्तों लॉगिन होके आ जाएगा। इसमें फर्स्ट में सबसे पहले देखिए click here to open teaching, non teaching, VTP, DCF to fill the date. देख सकते हैं सामने यहाँ आपके डैशबोर्ड के ऊपर है दोस्तों। यहाँ पर सिंपली हम आसानी पूर्वक वन टैप क्लिक करेंगे दोस्तों, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर इसको क्लिक करने के बाद हमारा जो है पेज आगे की ओर रिडायरेक्ट करेगा दोस्तों। प्लीज़ मेरा चैनल अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। इसी तरह की udise का जानकारी हम अनेकों अनेक जानकारी हम आपके लिए लेके आते रहेंगे दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पर over overall your status not not market completed, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं रेगुलर टीचिंग स्टाफ जीरो, यानी कोई भी यहाँ टीचर का हमारा ऐड नहीं किया गया है दोस्तों। ये प्राइवेट स्कूल तो सरकारी स्कूल और सभी स्कूल जितने भी आरटीए के तहत आते हैं सभी स्कूल को करना अनिवार्य है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं हम करने क्या जा रहे हैं, टोटल टीचिंग स्टाफ जीरो जीरो है हमारा। यहाँ पर देखते हैं ऐड टीचिंग स्टाफ हम बता रहे हैं यहाँ पर क्लिक करके ऐड टीचिंग स्टाफ और नॉन नीचे देखेंगे ऐड Non Teaching Staff, ठीक है। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा ऐड टीचिंग स्टाफ और नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो ऐड Non Teaching Staff. तो हम क्या बताने जा रहे हैं अभी, ऐड टीचिंग स्टाफ यानी जितने भी विद्यालय में आपका टीचर हैं उन सभी का udise plus पर अपडेट करना यानी इनका डाटा फिलअप करना है दोस्तों। देख सकते हैं हम बताने जा रहे थे ये, ये अभी तक मेरे विद्यालय का एक भी डाटा नहीं चढ़ा है दोस्तों। तो फिर जितना जल्दी हो सके सभी विद्यालय अपना अपना udise plus पर अपना बच्चों का प्रगति पथ, प्रोग्रेशन और टीचर का प्रोफाइल अपडेट करें दोस्तों, ठीक है। हम नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द लेके आने हैं जिसमें हम mobile number, email ID update करना, उसके बाद udise plus, plus पे हम ऐड नॉन टीचिंग का स्टाफ का भी ऐड करने का, ठीक है। यहाँ पर टीचर ऐड करने के जो आपके विद्यालय में शिक्षक है उनका ऐड टू टीचिंग स्टाफ यानी पढ़ाते हैं, यानी बीपीएससी थ्रू या प्रखंड है, नियोजित है या जो भी है, यहाँ पर क्लिक करेंगे क्या ऐड टीचिंग स्टाफ पर हम क्लिक करेंगे दोस्तों, ठीक है। वीडियो मेरा अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक करें दोस्तों और इसी तरह का अपडेट पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ओपन कर ले दोस्तों, जो इसी तरह का वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच पाए दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं क्या कहा जा रहा है, ऐड न्यू टीचिंग स्टाफ, यहाँ पर कैंडिडेट नेम यानी नेम, जो भी शिक्षक हैं टीचर हैं उनका नाम है यहाँ पर आसानी पूर्वक फिलअप कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से जेंडर यानी आपका मेल फीमेल जो भी है, उसका डेट ऑफ बर्थ जो आपका पहले डेट ऑफ ईयर ये सब सेलेक्ट होगा। स्टाफ कोड, ठीक है, यानी स्टेट कोड जो भी है आपका यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद कैटेगरी यानी कौन से कास्ट है, general, EBC, SC, ST जो भी है यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। उसके बाद हाईएस्ट एकेडमिक क्वालिफिकेशन यहाँ पर देख सकते हैं, इसको सेलेक्ट करना है दोस्तों। जो टीचर आए होंगे उनके पास जानकारी होगा या खुद आप भर रहे हैं तो उसका जानकारी होगा। यहाँ पर below secondary, secondary, highest secondary, graduate, post graduate और M PhD, post graduate, ये सब है। माने कहने का जो टीचर जो किए हैं क्वालिफिकेशन उसके अनुसार यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। जैसे कि हम बताते हैं एक हाईएस्ट सेकेंडरी हम सेलेक्ट करते हैं तो फिर वहाँ पर बगल में ट्रेड डिग्री इसमें नहीं खुलेगा। अगर पीएचडी सेलेक्ट करते हैं या पोस्ट ग्रेजुएट सेलेक्ट करते हैं तो एमए, एम कॉम इस टाइप से खुलेगा दोस्तों, ठीक है। ये बात का ध्यान में रहे, जो आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा उसका नेक्स्ट आगे दोस्तों वही चीज़ खुलेगा, ठीक है। ये हम वीडियो दोस्तों एकदम आराम से बता रहे हैं, वीडियो पर कोई नहीं बताएगा दोस्तों, देख सकते हैं इस टाइप का वीडियो हम पूरा अपडेट वीडियो दे रहे हैं 2024 का। आप इसी तरह प्रत्येक साल आप इसी वीडियो के माध्यम से कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं हमने पोस्ट ग्रेजुएट चुना, ठीक है। हाईएस्ट सेकेंडरी में नॉट अप्लीकेबल यानी ये एक ही खुद है ये, ठीक है। यहाँ पर हम इसी अनुसार हम बता रहे हैं पोस्ट ग्रेजुएट या पीएचडी, पीएचडी में भी कोई नहीं आएगा दोस्तों। यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट यहाँ पर देख सकते हैं, हम बताते हैं क्या है सो, ठीक है। उसके बाद बगल में यहाँ पर देखिए हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन यानी उसके बाद भी कोई ग्रेजुएशन किए हुए हैं क्या, कौन सा डिग्री किए हुए हैं, देख सकते हैं डिप्लोमा ऑफ सर्टिफिकेट बेसिक या BA diplomate, MEd, other non, ये सब है आपका डाटा। इसमें से आपको कौन सा है जो टीचर से पूछ के या खुद भर रहे हैं तो यहाँ पर हम फिलअप कर देंगे। और नीचे आ जाएंगे, हमसे मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर फिलअप कर देंगे टीचर का, उसका ईमेल आईडी और यहाँ पर आधार नंबर, और जो आधार में नाम होगा वही सेम टू सेम फिलअप कर देंगे। उसका देखेंगे यहाँ पर to mention the level of which following subject, यहाँ पर देख जो सब्जेक्ट रहेगा आपका मैथमेटिक्स वो हम सेलेक्ट कर देंगे, साइंस, इंग्लिश जो भी रहेगा आपका यहाँ पर वो सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद दिव्यांग, दिव्यांग है तो फिर कैंडिडेट जो दिव्यांग रहेंगे शारीरिक रूप से वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे अपने अनुसार। उसके बाद नेचर ऑफ अपॉइंटमेंट यहाँ पर देख सकते हैं 3.2212 में, ठीक है।
देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर not applicable भी, यानी कोई दिव्यांग नहीं है तो not applicable जरूर लगाए और ये गलत ना करें udise+ पर। ये आपका भारत सरकार की साइट है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर date of joining as as service, यानी आपने फर्स्ट जॉब जो ज्वाइन किया था वो कब किया था, ठीक है। और यहाँ पर अभी जो कह रहा है करेंट, देख सकते हैं date of joining present school, यानी जो आप करेंट स्कूल में ज्वाइन किए हैं वो डेट लिखना है, वहाँ पर कब ज्वाइन किया था सो दोस्तों ये सब फिलअप करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे आसानी पूर्वक। और देख सकते हैं आप नीचे आ गए आपका विद्यालय, यानी टीचर का गुणवत्ता जो भी कहें इसको, टाइप ऑफ टीचर, यहाँ पर देख सकते हैं हेड टीचर, देख सकते हैं teacher, inspector, principal, lecturer, graduate trained, देख सकते हैं प्रखंड teacher, panchayat teacher, regular teacher in secondary, नियोजित प्रखंड टीचर, नियोजित टीचर इन हायर सेकेंडरी, देख सकते हैं दोस्तों। यानी अपने अकॉर्डिंग जो आपके पास डाटा होगा, यानी कौन सा है आप टीचर, तो फिर यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। तो अब यहाँ पर पंचायत टीचर है जो शिक्षा मित्र के रूप में कह सकते हैं, ग्यारह मंथ के बहाल हुआ था वो, या आपके पास खुद जानकारी होगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं प्राइमरी ओनली, यानी वन टू फाइव के टीचर हैं ये। उसके बाद यहाँ पर अपॉइंटमेंट फॉर लेवल, ये ऑप्टिकल में देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, देख सकते हैं N T A, P R E primary, उसके बाद उसके अनुसार यहाँ पर हम फिलअप कर लेंगे अब खुद से अपॉइंटमेंट ऑफ लेवल के अनुसार। यहाँ पर देख सकते हैं उसके बाद क्या कहा जा रहा है हमसे, टीचर कौन से थे, सब्जेक्ट, तो आपके पास history, Hindi, Sanskrit, Urdu, English, art, education या अदर, जो भी सब्जेक्ट्स के अनुसार हम यहाँ पर बहाल हुए थे या उस समय वो आपके पास जानकारी होगा खुद, तो यहाँ पर उसके अनुसार हम भर सकते हैं, ठीक है। अपॉइंटमेंट ऑफ सब्जेक्ट ये हो गया, उसका अपॉइंटमेंट सब्जेक्ट ऑफ टू, यानी इसके में भी सेम सब्जेक्ट है और सब्जेक्ट देख सकते हैं यहाँ पर कौन सा है मेन सब्जेक्ट जो आपका था, स्पोर्ट्स, म्यूजिक, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, जो भी था यहाँ पर हम फिलअप कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। सभी लोगों से गुजारिश है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, इसी तरह का बेल आइकन ओपन कर ले, जितने भी udise+ का काम नहीं किए वो सभी लोगों के पास वीडियो शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा स्कूल के पास दोस्तों, ठीक है। या main subject of third to, तो यहाँ पर जो सब्जेक्ट था यहाँ पर वो सेलेक्ट कर दे। ऐसे ही ये सब ऑप्टिकल में है, देख सकते हैं ऑप्टिकल लिखा हुआ उसे छोड़ भी सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं where the teacher of deputation in the school from other school, तो यहाँ पर डिप्टेशन में रहेंगे वो उन लोगों के लिए है, ठीक है। डिप्टेशन में यानी दूसरे विद्यालय में जाते हैं, प्रतिनियुक्त किए जाते हैं टीचर, वैसे टीचर के लिए ये ऑप्शन है दोस्तों, यानी udise+ पर अपडेट करना ये आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं whether your teaching staff school guest teacher, guest teacher है या फिर क्या है वो जवाब दे देंगे हम, यस या नो कर देंगे, और यहाँ पर सिंपली हम करेंगे क्या, सेव एंड नेक्स्ट पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है।
उसका देख सकते हैं यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, ट्रेनिंग ऑफ टीचिंग, यानी आप पढ़ाने के लिए जो टीचिंग माने ट्रेनिंग मिलता है दोस्तों, वो ट्रेनिंग आपने किया है या नहीं डाइट के माध्यम से, जो भी हो यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर येस या नो कर देंगे। उसके बाद training in computer of using teaching, यानी आपने कंप्यूटर का ट्रेनिंग लिया है येस या नो, ठीक है, यहाँ पर येस या नो कर देंगे, ठीक है। उसका ट्रेनिंग रिसीव्ड यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या लिखा हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आईसीटी स्किल्स जो भी है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर वर्किंग डेज जीरो जो भी है अपना लिख लेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे देखेंगे सबसे लैंग्वेज वन पेपर आपका कौन सा था, यानी आपके क्वालिफिकेशन के हिसाब से खुलता है, ठीक है। लैंग्वेज वन कौन सा पेपर था, लैंग्वेज टू कौन सा था, लैंग्वेज थ्री कौन सा था दोस्तों, ठीक है। तो हम जो सब्जेक्ट थे यहाँ पर देख सकते हैं, जो अपना अकॉर्डिंग लैंग्वेज हम यहाँ पर चूज कर लेंगे, ठीक है। हम तीनों सब्जेक्ट चूज कर लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं जो जो पूछा जा रहा है हमसे सिंपली ट्रेन सेफ्टी और सिक्योरिटी, चाइल्ड सेफ्टी वगैरह वगैरह, ये सब जो है स्कूल एबसेट्स, उसके बाद ये सब अपने अकॉर्डिंग जो लगे सही तो इसको एस या नो करके आप सिंपली नीचे आसानी पूर्वक कर देंगे दोस्तों। और जो सही लगे उसको अन्यथा अपने बीआरसी लेवल से संपर्क कर सकते हैं किसी तरह की परेशानी के लिए, और विशेष कमेंट आप कर सकते हैं तो फिर उसका जवाब हम कमेंट बॉक्स के माध्यम से दोस्तों दे दिया जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं सारा डाटा फिलअप करने के बाद हम करेंगे क्या, यहाँ पर नीचे अपडेट वाले सेक्शन पर हम क्लिक कर देंगे दोस्तों, ठीक है। और ये हमारा सिंपली आसानी पूर्वक अपडेट हो जाएगा डाटा, ठीक है दोस्तों। बस यही छोटी जानकारी थी। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ एक लाइक करके बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें और वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। फिर मिलते हैं वीडियो किसी नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, राधे राधे।